जंगल में एक बहुत बड़ा पेड़ था। उस पेड़ पर एक बाज ने घोंसला बना रखा था। उसी पेड़ के नीचे एक मुर्गी ने अंडा दे रखे थे। लेकिन एक दिन उस बाज का एक अंडा उस मुर्गी के अंडे के साथ मिल गया। समय आने पर अंडा फूटा, बाज का बच्चा अंडे से बाहर निकला। निकलने के बाद वह यह सोचकर बड़ा हुआ कि वह एक मुर्गी है। वे उन्हीं कामों को करता जो मुर्गियाँ करती थी। वे ज़मीन खोदकर अनाज के दाने खोजता और मुर्गी की तरह कुरकुराता। वे कुछ फीट से अधिक उड़ान नहीं भर सकता था, क्योंकि मुर्गी भी ऐसा ही करती थी। एक दिन उसने एक बाज को आकाश में बड़ी शान से उड़ते देखा। उसने मुर्गी से पूछा, उस सुंदर पक्षी का नाम क्या है? मुर्गी ने जवाब दिया, वह एक बाज है, वह एक शानदार चिड़िया है, लेकिन तुम उसकी तरह उड़ान नहीं भर सकते, क्योंकि तुम तो मुर्गी हो। बाज के बच्चे ने बिना सोचे मुर्गी की बात को मान लिया। वे मुर्गी की ज़िंदगी ही जीता रहा। सोचने की क्षमता ना होने के कारण वे अपनी विरासत को खो बैठा। दोस्त, हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। हम कुछ नया करने की सोचते हैं तो हमारे आसपास के लोग हमें रोकने के लिए आ जाते हैं और कहते हैं कि हम ऐसा नहीं कर सकते। वे ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि वे नहीं कर पाए, इसलिए हम भी नहीं कर पाएंगे। इसी वजह से लोग आगे नहीं बढ़ पाते, कुछ नया नहीं कर पाते। दोस्त, लोगों की बात मत सुनो कि आप क्या हो या क्या नहीं। आप एक बाज का बच्चा होते हुए भी खुद को मुर्गी समझने की भूल मत कीजिए। आप वही काम करो जो आपका दिल चाहे।